इस लिक्चर का टॉपिक है एडिट सब्स्टांसिज, लाइक ब्रिजर्वेटिव्स, एंटी ऑक्सिडन्स, सॉलिबिलाइसर, सुस्पेंडिंग एजेंट्स, बॉफर्स, एंड स्टेबिलाइसर्स अदवियात को बनाने के लिए हमें बहुत सारे इजिजा की जरूरत होती हैं इन इंग्रीडियंट्स को हम दो इस्तों में तक्सीम कर देते हैं एक को हम Active Ingredient जिसको हम Active Pharmaceutical Ingredient या पिर Active Consequent भी कहते हैं और दूसरे Ingredients को हम Excipient का नाम देते हैं यानि के वो तमाम एशिया जो के अजाफी तोर पर अदवियात को बनाने के लिए इस्तमाल की जाती हैं और ये अदवियात को बनाने के लिए इंतहाई जरूरी भी होती हैं इनको हम Excipient कहते हैं इस लिक्टर में हम इन तमाम Excipient का जिकर करेंगे लेकिन आपको एक बात ये भी याद रहे कि ये एकसीपियंट तमाम तर अदवियात की इशकाल को बनाने के लिए इंतहाई जरूरी होते हैं जैसा कि मसाल के तौर पर ये एकसीपियंट सॉलिड डोजिज पाम जैसे टैबलिट्स और कैप्सूल्स को बनाने के लिए भी जरूरी होते हैं इसके अलावा ऐसी अदवियात जो के माया हालत में पाई जाती हैं जिनको हम लीकुर्ड डोजिज पाम कहते हैं जैसा कि सीरप और अलिक्सर जा फिर इंजेक्शन वगेरा इनके लिए भी ये सीपियंट इंतहाई जरूरी होते हैं या पिर अगर बात की जाए सेमी सॉलिड डोजिज पाम की जैसे कि क्रीम्स या फिर इसके अलावा लोशिन्स वगेरा ऐसी अदवियात के लिए बी ये इनतहाई जरूरी होते हैं और आखर पर ऐसी अद्वियात जो कि गेशियस डोजिश फाम होती हैं, जो कि गैस की शकल में पाई जाती हैं, जैसे कि एरोसून और नियूबलाइसर्स वगेरा, इनके लिए भी ये एकसीपियंट इंतहाई जरूरी होते हैं। तो इसलिए इस लेक्चर के अंदर हम इन तमाम एकसीपियंट को डीटेल के साथ जानने की कोशिश करेंगे, कि ये क्यों अद्वियात को बनाने के लिए जरूरी होते हैं और इनका कैसे इस्तमाल किया जाता है। सबसे पहले एकसीपियंट का इंटोडक्शन जान लेते हैं कि ये क्या होते हैं और ये किस तरह की अद्वियात में इस्तमाल किये जाते हैं। तो ये जानने के लिए पहले स्लाइड को रीड कर लेते हैं। हमें ड्रग्स यानिकी केमिकल्स की जरूरत होती है। और हम अद्वियात को बनाने के लिए एक या पिर एक से जायत केमिकल्स का भी इस्तमाल कर सकते हैं। अब ये एक या पिर एक से जायत केमिकल्स की मदद से तो हम दवाई नहीं बना सकते। इन केमिकल्स को एक मकसूस किसम की शकल में धारने के लिए हमें और भी बहुत सारे केमिकल्स की जरूरत होती है जिन को हम फार्मसीटिकल इंग्रीडियन्ट का नाम देते हैं। इसलिए अब ये बात वाजय हो चुकी है कि अदवियात को बनाने के लिए जहां पर हमें एक्टिव इंग्रीडियन्ट या पिर एक्टिव फार्मसीटिकल इंग्रीडियन्ट की जरूरत होती है वहां इसके साथ साथ हमें कुछ अजाफी इंग्रीडियन्ट की भी जरूरत हो देते हैं तो लेकर हम इनको नाम सिर्फ चावल का ही देते हैं हम ये नहीं कहते कि आज हमने इसके अंदर गोशत या पिर आलू या पिर इसके अंदर मटर और साथ-साथ नमक और मिर्च भी डाली है हम ऐसा कोई नाम नहीं देते क्योंकि जो चीज फाइनल पॉरड़क्ट होत बहुत सारी अजाफी चीजों का इस्तमाल करते हैं और इस लेक्चर में इन तमाम अजाफी चीजों को ही हम डिसकस करेंगे जिन को हम excipient का नाम दे रहे हैं जैसा के मसाल के तोर पर हम solutions की बात करते हैं solutions को बनाने के लिए हमें दो चीजों की जरूरत होती है एक सिल्यूट और दूसरा हमारे पास सॉल्वेट सॉल्वेट क्या होता है? वो चीज जो के क्वांटिटी में सबसे ज्यादा होती है और जिसको हम पहले ही बीकर में डाल लेते हैं यानि कि वो चीज जो के तदाद में भी ज्यादा है और पहले से बरतन में मजूद होती है इसको हम solvent कहते है और वो चीज जो के हम बाद में इसमें डालते है और जिसकी quantity भी हमारे पास कम होती है इसको हम salute कहते है तो इस तरह हमें ये बात वाजय हो चुकी है कि स्लुशन को बनाने के लिए हमें दो चीज़ों की जरूरत होती है solvent और salute और इन दोनों को mix करने से जो चीज़ बनती है इसको हम solution कहते है लेकर solutions की तियारे में जहां पर हमें solvent और salute की जरूरत होती है इसके साथ साथ हमें और भी बहुत सारी अजाफी चीज़ों की जरूरत होती है जैसा कि अगर हमने सलूशन किसी खास किसम की बीमारी के मकसद के लिए इस्तमाल करना है तो हम इसमें कोई ड्रग सबस्टांस को लाजमी से एड़ अप करेंगे तो इस तरह से हमारा ये सलूशन किसी खास मकसद किसी खास बीमारी के लिए बन जाएगा इसके साथ साथ हम इसमें बहुत सरी अजाफी चीज़ों का इस्तमाल करेंगे जैसे के flavors यानि कि हम अपने solutions को एक खास किसम की खुशबू एक खास किसम का जाइका देने के लिए इसमें मजीद flavors को एड़ करेंगे इसके साथ स्वीटनर्स यानि कि हम अपने solutions को मीठा करने के लिए ताके इसके अंदर जो तमाम तर कड़वा पन है वो इस परड़क्ट में खतम हो जाए और इसके साथ साथ हमारी जो परड़क्ट है वो बाअसानी इनसानी मूँ के रास्ते से दाखल हो जाए तो हम इसमें मी करने के लिए इसको जरसीम से बचाने के लिए हम इसमें preservatives का भी इस्तमाल करेंगे ताके जो हमारे solutions हैं ये काफी अर्से तक महफूज रह सके and stabilizers such as antioxidants and chelating agents हम solutions को मतवाजन रखने के लिए और इसमें किसी भी तरह की कोई कीमिया तबदीली ना होने के लिए हम इसमें suppliers या पिर इसके साथ antioxidants का भी इस्तमाल करेंगे और इसके अलावा chelating agents का भी इसमें इस्तमाल किया जाएगा अब ये chelating agents क्या होते हैं पहले इसी को जान लेते हैं chelating agents ऐसे agents या पिर chemicals को कहा जाता है जो के इनसानी जिस्समें जहरीले मवाद को खतम करने के लिए इस्तमाल किये जाते हैं तो जब ये antioxidants की बात की जाती है तो इसके साथ ही हम chelating agents का भी जिकर करते हैं जिसकी detail हम आने वाली slides में detail के साथ जानने की कोशिश करेंगे इसके साथ साथ अगर बात की जाये तो solutions को बनाने के लिए हमें इसमें और भी बहुत सारी जीज़ों की जरूरत होती है जिसका जिकर हम आने वाली slides में करेंगे ये तमाम excipents इसलिए अदवियात में डाले जाते हैं ताके जो अदवियात हैं वो डीकंपोस ना हो सकें वो खराब ना हो सकें और ये लंबे अरसे तक मेफूस भी की जा सकें तो अब हम बात करते हैं टैबलेट्स की कि गोलियों को बनाने के लिए भी क्या हमें excipents की जरूरत होती है तो बिल्कुल ऐसा ही है टैबलेट्स को भी बनाने के लिए हमें इन तमाम excipents की जरूरत होती है जिनका जिकर हमने solution में किया है यारी कि टेबलेट्स को भी बनाने के लिए हमें फ्लेवर्ट्ट, स्वीटनर्ट्स और इसके साथbau completing प्रेजर्बेट्स और stabilizer की ज़रूरत होती है लेकर टेबलेट्स को बनाने के लिए एक और अजाफी ingredient भी डाला जाता है जिसको हम lubricants एक लिए कर त тобой हैं वो मशीन के साथ ना चिपके और इनको चिपकने से रोकने के लिए लुब्रिकेंट्स का इस्तमाल किया जाता है इसके अलावा गोलियों को बनाने के लिए डिसिंटिग्रेटिंग एजेंट्स ये भी इस्तमाल किये जाते हैं डिसिंटिग्रेटिंग का एजेंट्स इसलिए इस्तमार किये जाते हैं ताके जो ड्रग्स हैं खास तोर पर जो टैबलिट्स होती हैं डेट पर मोट टैबलिट ब्रेक अप आफ्टर एडमिनिस्टेशन वो इनसानी जिस्समें दाफिन होने के बाद बाअसानी छोटे टुकरों में तब्दील हो जाएं ताके वो फिर उसके बाद डिजूलेट हो सकें और इनसानी फून के अंदर शामिन हो सकें इसके अलावा भी अगर बात की जाएं तो टैबलिट्स को बनाने के लिए कोटिंग भी की जाती है यानि के टैबलिट्स की उपर बहुत सारी तेहें चड़हा दी जाती है ये कोटिंग इसलिए की जाती है चो इंप्रूव दा स्टेबिल्टी ताके जो गोली है वो काफी अर्से तक अपनी मफसूस किसम की तवाजन और मफसूस किसम की शेकल में रह सके control disintegrations और इसके साथ साथ ये कोटिंग इसलिए भी की जाती है ताके अगर इस गोली को मेदे में तोड़ना है तो बहाँ पर इसकी तेह वो तोड़ जाएगी और अगर इस गोली को मेदे के आखरे हिस्से में बरेक अब करवाना है तो इस सूरत में ये वहाँ पर जाके तोड़ जाएगी तो इसलिए गोलियों के उपर बहुत सारी जो है वो कोटिंग कर दी जाती है और इसके साथ साथ गोलियों को खूबसूरत बनाने के लिए भी ये कोटिंग की जाती है ताके जो गोलिया है वो एक खूबसूरत किसन की अपीरस यानिके शक्लों सूरत रखें इनके उपर मुख्तलिफ रंगों की तेहें इसलिए चड़ाई जाती हैं ताके गोलियां देखने बे भी अच्छी लगें तो अब मेरेखाल में आपको यह सारी बातें वाज़ा हो चुकी हैं कि तमाम तर अदवियाद की इशकाल को बनाने के लिए जहाँ पर हमें एक्टिव एंग्रीडियन्ट की जरूरत होती हैं वहाँ पर हमें साथ साथ कुछ अधाफी चीजों की भी जरूरत होती है जो कि अद अगर हम सेमी सॉलिड डोजिज फार्म की बात करें जिसमें हमारे पास आइंटमेंट्स, क्रीम्स और स्पोजिट्रीज वगेरा शामिल है इन तमाम अदवियात को बनाने के लिए भी हमें एकसीपेंट की जरूरत होती है और ये तमाम एकसीपेंट्स इन अदवियात की जो बेसिस होती है यानि की इनकी जो बनियादी पहला इंगरीडियन्ट होता है उसमें शामिल कर दी जाती है ताके ये भी अपनी एक मखसूस किसम की शकल बरतरात रख सके अदवियात की इशकाल को एक मखसूस किसम की शकल देने के लिए और उनको एक बहतरीन परड़क्त के अंदर तब्दीर करने के लिए हम इन एकसीपेंट्स का इस्तमाल करते हैं ताके जो अदवियात हैं वो अपनी एक मखसूस किसम की शकल बरकरार रख सके उनकी साख भी मेंटेन रह सके वो अपना तवाजन बरकरार रख सके उनका जाइका बिलकुल भी खराफ ना हो और उनकी शकल सूरत भी अच्छी रहे तो इन तमाम चीज़ों को बेतरी लाने के लिए हम इन एकसीपेंट्स का इस्तमाल करते हैं अब हम इन तमाम एकसीपेंट्स को डीटेल के साथ बारी बारी जानने की कोशिश करते हैं इसको हम प्रिजरिवेटिव्स कहते हैं अब ये प्रिजरिवेटिव्स क्या होते हैं ये जानने के लिए पहले स्लाइड को लीड कर लेते हैं अब प्रिजरिवेटिव्स is a naturally occurring or synthetically produced substance that is added to product such as pharmaceuticals, food, paints, biological samples and words citras प्रिजरिवेटिव्स जो होते हैं ये कुदर्ती तोर पर भी पाये जाते हैं या पिर हम इनकों रिबार्टिव्स में भी तियार कर सकते हैं अब ये जो प्रिजरिवेटिव्स होते हैं ये ना सिर्फ अदवियात को महफूज करने के लिए इस्तमाल होते हैं बलका इसके साथ-साथ अगर हमारे पास कोई भी फूड एजेंट है, जैसे हमने किसी भी फल या फिर सबजी को महफूज करना है, या फिर हमारे पास कोई पेंट्स हैं उनको महफूज करना है, या पिर इनसानी जिसम से नकाले गए बहुत सारे नमूने वगेरा, और लकड़ी से बनी हुई चीजों को भी अगरमेफOOD करना है उनको जरसीम से बचाना है तो इन तमाम चीजों के लिए भी हम जो कैमिकल्स इस्तमाल करते हैं, इनको हम प्रिजरुटिव्स कहते हैं अब हम इन Preservatives की मकमर तारीफ जानने की कोशिश करते हैं की Preservatives की क्या तारीफ होती है Preservatives can be defined as It is prevent or inhibit the growth of microorganisms to avoid the degradation of the product or medicinal product Risk of infection or undesirable chemical changes Preservatives जैसा के नाम से ही जाहिर है कि किसी भी चीज़ को महफूज करना उसको बचाना अब ये जो Preservatives होते हैं ये हमारी अदवियात को किस चीज़ से बचाते हैं जब हम अद्वियात को बनाते हैं तो अद्वियात को बनाने के बाद इसमे बहुत सारे जरसीम की बढ़ने के चांसिस भी बढ़ जाते हैं तो इस तरह से अदवियात के अंदर मजूद या फिर अदवियात को महफूज करने के लिए उनको जरसीम से बचाने के लिए और उन में मजूद जरसीम की बढ़ोतरी को खतम करने के लिए जिस एजेंट या फिर केमिकल का इस्तमाल किया जाता है इसको हम प्रिजरिविटिव कहते हैं ताके जो परड़क्ट्स हैं उनको जरसीमों से मेफूज किया जा सके और किसी भी तरह की कोई बिमारी बगेरा ना प्हैल सके और जो अदवियात के अंदर केमिकल्स इस्तमाल किया जा रहे हैं वो केमिकल्स भी अपनी शक्लु सूरत बरकरार रख सके और उसमें किसी अब हम यह जानने की कोशिश करते हैं कि कौन कौन से preservatives हैं जिनका हम अदवियात के अंदर इस्तमाल करते हैं Common Preservatives Using Pharmaceutical Products आर जिसमें हमारे पास सबसे पहले नमबर पर है Benzoic Acid, दूसरे नमबर पर है Sodium Benzoate, तीसरे नमबर पर है Quartnery Ammonium Sars, प्योफ्रे नमबर पर है Butyl Paraben और पांचवे नमबर पर है Methyl Paraben और आखरी preservatives है Chloro-Buta-Node Excipient में हमारे पास दूसरे नमबर पर है Anti-Occident ये दो अलफाज का मजमुवा है पहला लफज है Anti जिसका मतलब होता है Angase, किसी भी चीज़ की खलाफ होना और Oxident का मतलब होता है Oxidation यानि कि किसी भी चीज़ में हवा, नमी या पिर Oxygen का शामिल हो जाना अब ये Anti-Occident क्या होते हैं सबसे पहले इसी लफज को जानने की कोशिश करते हैं ऐसी सबस्टांस या पिर ऐसे केमिकल्स जोके अदवियात में मजूद नमी को खतम करते हैं ताके अदवियात लंबे अर्से तक मेहफूज रह सकें और ये केमिकल्स या पिर जो मालेक्यूर्स होते हैं जोके इंसानी जिस्सम में मजूद प्री रेडिकल्स को खतम करने का काम करते हैं इनी को हम एंटी ऑक्सिदेंट्स का नाम देते हैं सबसे पहले लपस ऑक्सिडेशन को ही समझ लेते हैं क्योंकि एंटी का मतलब तो हम जान चुके हैं जिसका मतलब होता है किसी भी चीज़ के अंगेस दोना तो ये जो दूसरा लफ़ज आक्सिडेंट है जिसको हम आक्सिडेशन कहते हैं अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये क्या होता है ऑक्सिडेशन इसा केमिकल प्रासिस डेर ट्रांसवर्स एलेक्टरॉन प्राम वन सबस्टांस तो एन अदर एंड कन परड्यूस प्री रेडिकल्स ऑक्सिडेशन असल में हमारे पास एक कीमियाई अमल होता है जिसमें हमारी परड़क्ट यानिके जो दवाई है इसके अंदर मजूद जो केमिकल्स होते हैं उनके जो एलेक्टरॉन्स होते हैं वो एक से दूसरे में तबदीन होते हैं जब ये केमिकल्स एक से दूसरे में त ये जानने की कोशिश करते हैं इस प्री रेडिकल को समझने से पहले हम इस तस्वीर को देख लेते हैं यहां पर आपको एक शर्बत की शीशी दिखाए गई है जो कि उपर से तो अच्छी तरह से डखकन से सील बंद है लेकर अगर हम इसकी सर्फिस को देखें तो हमें यहां पर दर्मियान में वाज़ा तोर पर एक सुराख नजर आ रहा है अब यह जो सुराख है इसमें से बाअसानी हवा अंदर जासती है और जैसे ही हवा बाहर से अंदर की तरफ जाएगी तो हमारे परड़क्ट के अंदर ऑक्सीडेशन का प्रासिस शुरू हो जाएगा यह जो अप्रासिजन के जो पार्टिकल्स हैं अब वो इस शीशी के अंदर दाखिल हो चुके हैं और जैसी अक्सीडेशन यानकि अक्सीजन का पार्टिकल इन केमिकल्स के साथ जुड़ेगा तो जुड़ने के अमल के दुरान इसमें मजूद जो केमिकल्स होंगे वो अपनी साख हो देंगे और वो एक शकल से दूसरी शकल में तबदीर हो जाएंगे और इनकी इस तबदीनी से प्री रैडिकल्स पैदा होंगे अब ये जो प्री रैडिकल्स होते हैं ये असल में एक तरह की वाइजन यानिके जहर होती है और ये जो pre-radicals होते हैं ये महौल से ही इनसानी जिसम के अंदर दाखिल होते हैं जैसा के मसाल के तौर पर सिर्गिट स्मूग अगर कोई शफ सिर्गिट पीता है तो उसके धुए से भी आपकी body के अंदर pre-radicals जा सकते हैं या फिर कोई toxin जैनकि जहरीला मवाद जैसे कि यहां पर मैंने आपको वाज़िया तोर पर देखा दिया है कि इस शर्बत की शीशी से बाहर से अगर oxygen जाएगी तो अंदर उसकी जो chemicals हैं वो pre-radicals पैदा करेंगे और ये toxin हो सकते हैं इस से भी जो है वो आपके body को नुपसान हो सकता है सन लाइट अगर आपकी दवाई सूरज की रोशनी में पड़ी हुई है तो इस सूरत में भी उसके अंदर pre-radicals पैदा हो सकते हैं and pesticides वो तमाम chemicals जो के छोटे कीडे मकड़ों को खतम करने के लिए इस्तमाल होते हैं उन से भी जो है वो free radicals पैदा होते हैं तो ये तमाम चो चीजें यहां पे जिकर की गई हैं ये सब free radicals पैदा करती हैं और ये महौल से ही हासिल की जाती है और ये इनसानी जिसम के अंदर दाफिल होने के बाद इनके खुडियों के अंदर बहुत सारी तबदीलियां रूनमा करती हैं हता कि ये इनसानी खुलिये की डेथ भी कर देती हैं तो जब इनसानी खुलिये की डेथ होना शुरू हो जाती है तो इसके साथ साथ इनसानी टिशूज होते हैं ये भी नापेद होना शुरू हो जाते हैं तो इस तरह इनसानी बाड़ी बेमारी में और इसके साथ साथ जान Cancer Institute है जिसको NCI कहा जाता है इस अदारे के मताबिक अगर इनसानी जिसम में free radicals दाफिल हो जाएं और इन free radicals से इनसानी पुरिये की death हो जाएं तो इस सुरत में इनसानी जिसम के अंदर उसके जो tissues या जो cells होते हैं ये cancer में मुब्तला हो जाते हैं और इस तरह इनसान cancer जैसी जान लेवा मर्ज में मुब्तला हो जाता है इसलिए अब ये बात हमें बिलकुल वाज़ा हो चुकी है कि दवाईों को हमेशा मेफूस जगा पर रखना चाहिए और ये हमेशा जानकारी होनी चाहिए कि आपकी जो दवाई है वो अच्छे तरह से सील पैक है फुली दवाईों को हर्गिस इस्तमाल नहीं करना चाहिए अब हम anti-oxidant की मकमल definition कर लेते हैं कि ये क्या है anti-oxidants are used to reduce the oxidation of active substances and excipients in the finished products anti-oxidants की तारीफ कुछ इस तरह से है कि ये essay chemicals को कहा जाता है जो के खास तरह पर अदवियाद को बनाते वकत और जब अदवियाद मकमल तरह पर त्यार हो जाती है तब भी हम इसमें anti-oxidants को डाल सकते है ताके जो अदवियादे इनके अंदर किसी भी तरह का कोई oxidation process ना हो सके और अगर हमने इन अदवियाद को बनाने के लिए excipient का इस्तमाल किया है तो कोई भी excipient भी oxidation का process ना कर सके इन तमाम chemicals को oxidation के process से रोकने के लिए इन में anti-oxidants chemicals का इस्तमाल कर दिया जाता है ताके अदवियाद अपनी शक्लों सूरत बरकरार रख सके और अगर इन में कोई भी नमी जाती है तो वो नमी anti-oxidant chemicals के साथ मिल कर फ़तम हो जाए और दवाई के chemicals में किसी भी तरह का कोई नमी वगेरा पैदा ना हो commonly antioxidants are included in pharmaceutical products to enhance the stability of therapeutic agents अदवियाद को बनाने के लिए anti-oxidants का इस्तमाल इसलिए किया जाता है ताके जो अदवियाद में active ingredient या पिर जो excipient इस्तमाल किये गए हैं वो अपने तवाजन को बरकरार रख सकें और इसमें किसी भी तरह की कोई तबदीली बगेरा ना आए तो इस स्लाइड में हम इन तमाम anti-oxidants का जिकर करेंगे जो के खास दोर पर अदवियाद को बनाने के लिए इस्तमाल किया जाते हैं जिसमें हमारे पास पहले नमबर पर है ascorbic acid दूसरे नमबर पर है sodium ascorbate और तीसरे नमबर पर है sodium bisulfite अब हम अगले एकसीपेंट की बात करते हैं जो के है solubilizer जैसा के हमें नम से ही वाज़िया हो रहा है solubilize करना यानि के ingredients को एक बूसरे में अच्छे से हल पसीर करने के लिए जो agent इस्तमाल किया जाता है इसको हम solubilizer कहते हैं मिजीड डेटेल जानने के लिए पहले स्लाइट को रीड कर लेते हैं The excipents used to solubilize drugs in oral and ejectables dosage farms are called solubilizer solubilizer भी हमारे पास बतौरे excipient इस्तमाल किया जाता है और solubilizer का इस्तमाल खास तोर पर ऐसी अदवियात में किया जाता है जो कि इनसानी जिस्टम में मूँ के रास्ते से दाहल की जाती है या पिर ऐसी अदवियात जो कि टीकों की शकल में बनाई जाती है उनके लिए भी solubilizer इंतहाई जरूरी होते है यानि कि जो हमारे पास solubilizer होते है ये ऐसे इंग्रीडियन्स होते है जो के मुक्तलिफ तरह के जो केमिकल्स अदवियात को बनाने के लिए इस्तमाल किया जाते है उनको हल करने के लिए ही इस्तमाल होते है solubilizer is used to improve the solubilization of hydrophobic substances and to increase the bioavailability solubilizer का इस्तमाल खास तोर पर ऐसे केमिकल्स के लिए किया जाता है जो के एक दूसरे में हल नहीं होते जो के एक दूसरे से दूर भागते हैं उनको एक दूसरे के साथ अच्छे से यकसा तोर पर हल पजीर करने के लिए और उनकी bioavailability को बढ़ाने के लिए हम जो केमिकल्स इस्तमाल करते हैं इनको solubilizer कहा जाता है जैसा कि मैंने अभी आपको ये बताया कि solubilizers ऐसे केमिकल्स को कहा जाता है जो कि ऐसे products में इस्तमाल किया जाते हैं जिनके ingredients एक दूसरे में हल ना होते हों जैसे कि अगर हम suspension की बात करें तो suspension को बनाने के लिए हम पानी और powder का इस्तमाल करते हैं और ये दोनों एक दूसरे में हल नहीं होते तो इन दोनों को एक दूसरे में अच्छे से हल करने के लिए और इनको एक मतवाजन शकल देने के लिए हम इन solubilizer का इस्तमाल करते हैं इसके अलावा kolides और gels की त्यारी में भी solubilizers का इस्तमाल किया जाता है इसके साथ अगर हम बात करें solubilizers की तो solubilizers हमारे पास बहुत सारी अदवियात की शकाल को बनाने के लिए इंतहाई जरूरी होते हैं खास दोर पर ऐसी अदवियात जो के मूँ के रास्ते से इंसानी जिसमें दाहर की जाती हो जैसे के औरल सुलूशन्स, सीरफ, अलिक्जर्स और सुलूशन्स वगरा इन तमाम अदवियात को बनाने के लिए solubilizers का लाजमन इस्तमाल किया जाता है common solubilizers used in pharmaceutical products आम तोर पर अदवियात को बनाने के लिए हम जिन solubilizers का इस्तमाल करते हैं इन में शामिल है पहली नमबर पर alcohol, दूसरी नमबर पर cold oil, तीसरी नमबर पर glycerine और चौती नमबर पर है mineral oil, पांच में नमबर पर है purified water और शिक्स नमबर पर है water power injection, और साथ में नमबर पर है sterile water power injection. next excipient is suspending agent, जैसा के नाम से ही जाहिर है suspending, यानि के ये ऐसे agent हैं जो के हम खास दौर पर suspensions के अंदर use करते हैं, तो ये जानने के लिए पहले slide को lead कर लेते हैं. agents use in pharmaceutical suspensions to increase the viscosity, सबसे पहले suspension की बात करते हैं कि ये क्या है, suspension हमारे पास अदवियात की एक ऐसी शकल है, जिसको हम बाइफेजिक डोजिज फार्म कहते हैं, यानि कि suspension को बनाने के लिए हम दो एहम तरीन इज़ा का इस्तमाल करते हैं, जिन में शामिन है पानी और powder, और जब हम पानी और powder को mix करते हैं, तो वो एक दूसरे में यकसा तोर पर mix नहीं होते, तो इस सुरत में इन दोनों चीज़ों को mix करने के लिए इन में जो तीसरा agent डाला जाता है, इसको हम suspending agent कहते हैं, ताकर ये दोनों chemicals, पानी और powder एक दूसरे में जगसा तोर पर हल पजीर हो जाएं, तो ऐसा इसलिए किया जाता है, ताकर जो हमारी product है, उसकी viscosity बढ़ाई जा सके, An agent using suspension to increase the viscosity of the continuous phase, so that the particles remain suspended for a sufficiently long time. Suspending agent का استعمال suspension को बनाने के लिए किया जाता है, और ऐसा इसलिए किया जाता है, ताकर जो suspension है, इसकी viscosity को भी बढ़ाया जा सके, और ये suspension की जो continuous phase होती है, ये उसकी viscosity को बढ़ा देते हैं, और इस तरह से जो powder के particles होते हैं, वो अच्छे से continuous phase में suspend हो जाते हैं, और इस तरह ये बासानी उसमें हल पजीर होते हुए हमें नजर आते हैं, और ये असानी के साथ दोबारा पिर अलादा भी नहीं होते हैं, और product अपनी असली शक्र सूरत में रहती हैं, तो अब आपको ये बात वाज़ा हो चुकी है, ये suspension को बनाने के लिए, जहां हम दो च chemical डाला जाता है, जो कि excipient कहलाता है, इसको हम suspending agent कहते हैं, वो suspending agents perform two functions, आम तोर पर जो हमारे पास suspending agents इस्तमाल किये जाते हैं, इनके दो एहम काम हैं, Besides acting as a suspending agent, they also imparts viscosity to the solution, जहां पर हमारे पास suspending agent दो chemicals को खल करने में मदद देते हैं, इसके साथ साथ ये suspending agent हमें, solution के अंदर जो विस्कॉस्टिक होती है, उसको भी बढ़ाने में अपना एहम तरीन role play करते हैं, जिसमें हमारे पास पहला function है, suspending agents form film around particles and decrease the inter-particular attraction, थोड़ा सा इस बात को समझने की पोशिश करते हैं, हमारे पास एक beaker है, इस beaker के अंदर हमने सबसे पहले पानी को डाल दिया है, जो के हमारे पास solvent है, अब इसके अंदर हम डालेंगे salute, जो के हमारे पास कम तदात के अंदर है, और ये हमारे पास इस वकत powder भी है, अब ये जो powder है, उसके दाने कुछ हमारे पास इस तरह से हम particles को हम अच्छे से suspend करने के लिए इसमें हम डाल देते है suspending agent अब ये जो suspending agent होता है वो इन जो particles होती है चले इसको थोड़ा सा बाहर निकाल के देख लेते हैं कि ये जो हमारे पास particle है इस particle की उपर ये एक बारीक सी cover चड़ा लेगा एक बारीक सी film यानि कि ते चड़ा लेगा इससे क्या होगा कि ये जो particles होती है ये जो उपर वाली covering होती है ये दूसरे particles के साथ बाअसानी जाकर जुड़ जाती है तो इस तरह से इनकी viscosity भी बढ़ जाएगी और इनके दर्मयान में जो कुवत है वो भी कम हो जाएगी और इस तरह ये एक दूसरे की तरफ खिचना शुरू हो जाएगी इसके बाद हमारे पास दूसरा function है suspending agents are so act as thickening agent हमारे पास जो suspending agent होते है वो thickening agent का भी काम करते है क्योंकि इनके उपर एक जो cover चड़ जाता है इसे इनकी मुटाई बढ़ जाती है और ये मुटाई जब बढ़ना चुरू हो जाती है तो तमाम particles का size भी बढ़ता चला जाता है इस तरह ये solution गैरी शकल इक्तियार कर लेता है जिसको हम viscosity भी कह सकते है जिसको हम thickening भी कह सकते है they increase in viscosity of the solution which is necessary to prevent sedimentation of the suspended particles suspending agents का इस्तमाल solutions में इसलिए किया जाता है ताकर solutions की viscosity को बढ़ाया जा सके इसके साथ साथ हमारी जो suspension है उसके जो particles हैं जो कि ये हमने यहां पर देख रही हैं ये particles वापिस नीचे तह में जाके ना बैठी इनको तह में बैठने से बचाने के लिए हम इन suspending agents का इस्तमाल करते हैं जब भी हम suspension बनाते हैं तो इसमें हम जो भी drug यानि कि chemical का इस्तमाल करते हैं उस chemical की ही बेस ब़े हम suspending agent का फैसला करते हैं कि इस drug को बनाने के लिए हमें कौन सा suspending agent इस्तमाल करना है थाके हमारी जो परडेक्ट है वो अपनी एक मफ्षूस किस्थम की श inflation की शक्काइर बेरा लग सके अगर हम तमाम suspension के अन्दर एक ही suspending agent को डाल देंगे तो इस दूरत में हो सकता है कि हमारा जो chemical है वो इस Suspending Agent को बरदाश ना करे और जो ड्रग है वो सही तरह से Suspend ना हो सके इसलिए अदवियात को बनाने के लिए उनकी अंदर जो केमिकल्स डाले जाते हैं उनका भी आपस में एक अच्छा कीमियाई अमल होना इंतहाई जरूरी होता है List of Suspending Agents include Suspending Agents की फेरिस्ट में हमारे पास शामिन है पहले नमबर पर अकेजिया, दूसरे नमबर पर ट्रेगागेंथ, तीसरे नमबर पर बेंटोनाइट और चौते नमबर पर सीमसी जिसको कारबॉक्सी मिथाइल सेलिलोस कहा जाता है पांचवे नमबर पर है जैन्थीन गम और सिक्स नमबर पर है पौर्डर्ट सेलिलोस साथवे नमबर पर है जैलाटिन और आठवे नमबर पर है मिथाइल सेलिलोस और नौवे नमबर पर है सोडियम कारबॉक्सी मिथाइल सेलिलोस और दस्वे नबर पर है micro crystalline cellulose Excipient में हमारे पास अगला excipient है buffers A buffer solution is an aqua solution consisting of a mixture of weak acid and its conjugate base sort of the weak acid और a weak base and its conjugate acid sort of the weak base Buffers हमारे पास एक ऐसे solutions एक ऐसे chemical को कहा जाता है जो के खास तोर पर aqua solutions होते हैं यानि कि जिनको हम पानी में तियार करते हैं और buffers हों हैं यह हमारे पास एक या फिर एक से जायद chemicals का मजमुआ भी हो सकता है और इन buffers में हमारे पास जो चीज़ शामिल होती है यह weak acid होते हैं या फिर यह हमारे पास बहुत सारी bases का मजमुआ होते हैं जिनको हम weak acid के salt का नाम देते हैं या फिर यह हमारे पास weak bases होते हैं यानि कि यह हमारे पास तिजाबियत का मजमुआ होते हैं जिसको हम weak base का नाम देते हैं इस बात का मतलब यह है कि अगर हमारे पास कोई भी acid मजूद है और हम उसकी pH को maintain करना चाहते हैं तो इस सूरत में हम इसका reaction किसी भी base के साथ करवा देंगे तो इस तरह से इस concentration reaction से जो चीज़ बनेगी वो weak हो जाएगी अब हम बात करते हैं कि buffers क्या होते हैं और इसकी मकमल तारीफ क्या है buffers are used to resist change in pH upon dilution or addition of acid or aligree buffers हमारे पास ऐसे chemicals को कहा जाता है जो कि किसी भी share की pH को तबदील होने से रोकते हैं जैसा कि मसाल के तोर पर हमारे पास एक बीकर है और इस बीकर के अंदर हमने acid को डाला हुआ है अब हम ये करते हैं कि इस acid में हम मजीद acid और डाल देते हैं इस acid की हमारी जो pH है वो 7 है अब ये जो हमने बाद में acid डाला है इसकी pH हमारे पास 3 है लेकर हम यह चाहते हैं कि इसकी pH बिल्कुल भी तब्दील ना हो तो जो चीज pH को तब्दील होने से रोकती है इसी को हम buffers कहते हैं या फिर हम यह भी कह सकते हैं कि अगर हमने बीकर में एक स्केमिकल जिसका नाम इस सड़ है यह रखावा है अब हमने इसके अंदर गलती से बेस डाल दी है लेकर हम यह चाहते हैं कि इसके pH बिल्कुल भी तब्दील ना हो तो हम इसमें buffers को डाल देंगे तो buffers हमारे पास ऐसे केमिकल को कहा जाता है जो कि किसी भी केमिकल के अंदर अगर हम उस केमिकल को डाइल्यूट करें जोगती है इसी को हम buffers कहते हैं buffering agents have the variable properties some are the soluble than others and some are the acidic while others are the basics buffering agents की बात करें तो इन में बहुत सारी खुदूसियात मजूद होती है कुछ buffers हमारे पास soluble होते हैं कुछ buffers हमारे पास insoluble भी होते हैं कुछ buffers हमारे पास बतारे acidic यानि के तजाबियत खास्कित रखते हैं और कुछ हमारे पास buffers ऐसे होते हैं जो के अलकली जैसी खुदूसियात रखते हैं अब हम देख लेते हैं कि कौन कौन से buffers हैं जिनका इस्तमाल हम अदवियात को बनाने के लिए करते हैं जिसमें हमारे पास पहले नमबर पर है potassium phosphate दूसरे नमबर पर है sodium acetate तीसरे नमबर पर है sodium citrate जिसको हम enhydrous and dihydrate form भी कहते हैं चौते नमबर पर है stick acid sodium acetate और पांचवे नमबर पर है boric acid sodium borate और सिक्स नमबर पर है citric acid sodium citrate और साथवे नमबर पर है phosphoric acid potassium phosphate वट अप्लिकेशन्स आफ बफर्स बफर का इस्तमाल अदवियात में क्यों किया जाता है या पिर इसके और कौन कौन से फवाइद मजूर है जिसमें हमारे पास पहले नमबर पर है buffer solutions are used frequently in pharmaceutical practice particularly in the formulation of the ophthalmic solutions buffer solution का इस्तमाल अदवियात को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा किया जाता है तो कि जब हम कोई भी chemical बना रहे होते हैं या पिर अगर हम किसी भी chemical से एक मखसूस किसम की दवाई की शकल बना रहे होते हैं तो इस सूरत में हो सकता है कि इस दवाई का जो pH है वो हमारे जिसम के pH से बिलकुल मुख्रिक हो तो इन दोनों के pH को maintain करने के लिए यानि कि दवाई के pH को और इनसानी बॉड़ी के pH को maintain करने के लिए जो चीज इस्तमाल की जाती है उसी को हम बफर्स कहते हैं और ये बफर्स का ज्यादा तर इस्तमाल खास दोर पर अप्टेलिमिंग स्लूशन्स यानि कि ऐसी स्लूशन्स जो कि आँखों में डाले जाते हैं ऐसी अदवियाद जो कि आँखों में कत्रों की सूरत में डाली जाती है उन में बफर्स का इस्तमाल बहुत ज्यादा किया जाता है क्योंकि जो I.S. की पी-एच है वो और होती है और जो केमिकल की पी-एच है अगर उसके अंदर कोई भी डिफरंस है तो इन दोनों की डिफरंस को मेंटेन करने के लिए हम बफर्स का इस्तमाल करते हैं इसके अलावा ऐसी अद्वियात जो की इंजेक्शन की शकल में पाई जाती है और उनको बतारे इंजेक्शन इंसानी खून के अंदर शामल किया जाता हो तो ऐसी अद्वियात में भी बफर्स का इस्तमाल किया जाता है इसके बाद हमारे पास दूसरे नबर पर है buffer solutions are used in the fermentation process buffer solutions का استعمال हम fermentation के तरिकेकार में भी करते हैं तीसरे नबर पर है they are also used in chemical analysis and calibrations of the pH meters अगर हमने किसी भी solutions की pH को देखना हो और हम ये भी चाहते हों कि इसकी pH बिलकुल भी तबदील ना हो तो बहुत सारे chemicals का तज़िया करने के लिए और pH meters को maintain करने के लिए और उसके बारे में तमाम तर जाच परताल करने के लिए भी हम buffers का استعمال करते हैं चौते नबर पर है majority of biological samples that are used in search are made in the buffers बहुत सारे biological samples जैसे के इनसानी जिसम से निकाले जाने वाले बहुत सारे नमूनेजात को अगर हमने लंबे अर्से तक महफूस करना है या पिर इन नमूनेजात के उपर अगर कोई मजीद तहकी करनी है और उनको कुछ दिनों के लिए महफूस करना है तो ऐसी सूरत में सबसे बहतर जो solution होता है इसको हम buffer कहते हैं ताके ये नमूने हमारे buffer जैसे solution के अंदर लंबे अर्से तक महफूस रह सके और इन में किसी भी तरह की कोई तबदीली रूनमा ना हो सके एकसीपियंट में हमारे पास आखरी एकसीपियंट है stabilizers जैसा कि हमें नाम से ही जाहिर हो रहा है किसी भी चीज़ को stabilizer करना मतवाजन हालत में रखना अब इसकी मकमल तारीफ क्या होती है पहले ये जानने की कोशिश करते है stabilizers is a chemical which tends to inhibit the reaction between the two or more than two chemicals stabilizers भी हमारे पास chemicals ही होते है जिनका असल मकसद ये होता है कि हमारे पास अदवियात को बनाने के अमल के दुरान जितने भी chemicals इस्तमाल किये गए है वो तमाम chemicals अपनी अपनी जगा पर एक मकसूस किसम की शकल बरकरार रख सके और वो उन में किसी भी तरह की कोई तबदीली रूनमान ना हो सके तो इस सूरत में अदवियात के अंदर एक जो नया chemical डाला जाता है इसको हम stabilizers कहते हैं ये असल में अदवियात के अंदर इस्तमाल होने वाले जो तमाम तर chemicals हैं उनके दरमयान जो कीमियाई अमल होने जाता है उस कीमिय अमल को रोकने के लिए इस्तमाल किया जाते है जरूरी नहीं है कि हम एक नए केमिकल को स्टेबलाइजर का नाम दे हम अदवियात को बनाने के लिए जितने भी एक्सीपियंट इस्तमाल करते हैं जिनका जिकर हम पहले बड़ी डिटेर्ट में कर चूके हैं इन एक्सीपेंट को भी आप बतौरे स्टेबलाइजर्स इस्तमाल कर सकते हैं यूजिंग सस्पेंडिंग एजेंट्स टू प्रिवेंट दा सेडिमेंटेशन जैसे हमने सस्पेंशन को बनाने के लिए सस्पेंडिंग एजेंट का इस्तमाल किया था जिसका मखस्द यह होता है कि हमारी जो अदवियात हैं खास दोर पर जो सस्पेंशन है उसके अंदर जो पौरडर इस्तमाल किया गया है वो पैंदे में जाकर ना बैठे उस चीज़ को बचाने के लिए हम suspension वे suspending agent का इस्तमाल करते हैं और ये suspending agent भी बतारे stabilizer इस्तमाल किये जा सकते हैं Adding a preservatives To prevent a microbial spilish अदवियात के अंदर जो preservatives इस्तमाल किये जाते हैं ताकर अदवियात को micro organisms की growth से बचाया जा सके ये भी हम as a stabilizer use कर सकते हैं और अब buffer to adjust the pH for the optimum stability या फिर solutions के अंदर हम जो buffer इस्तमाल करते हैं ताकर solution के अंदर किसी भी तरह की कोई कीमियाई तबदीली या फिर उसकी pH के अंदर किसी भी तरह की कोई तबदीली बगेरा ना आए तो इस तीस को भी maintain करने के लिए हम जो buffer इस्तमाल करते हैं वो भी हमारे पास stabilizer की एक मसाल है तो अब हमारे पास ये बात वाज़ा हो चुकी है कि जो stabilizers होते है that is being added to enhanced the product stability stabilizers ऐसे chemical को कहा जाता है जो के अदलियाद को एक मखसूस किसम की तवाजन एक मखसूस किसम की चकल को बरकरार रखने के लिए इंताई जरूरी होते है और जो चीज परड़क्ट की अफादियत को बढ़ाती है इसी को हम stabilizer कहते है और stabilizer हमारे पास एक नया chemical भी हो सकता है या फिर वो एक सीपियंट जिनका हम पहले जिकर कर चुके है वो भी हम बतारे stabilizer's अद्वियात में इस्तमाल कर सकते हैं